Welcome our YouTube channel Gs with Ashu. BPSC TRE class six to eight के लिए सेट प्रैक्टिस कराया जा रहा है रुकमणी प्रकाशन की बुक से सोशल साइंस के लिए, जिसमें आज हम लोग सेट नंबर तीन को लगाने वाले हैं। इससे पहले सेट नंबर एक से दो तक ऑलरेडी करा दिया गया है। जो लोग नहीं देखे हैं तो वो लोग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और सेशन खत्म होने के बाद किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, मुगल काल में संस्कृत में फारसी में अनुवादित महाभारत को डैश नाम से जाना जाता था। मुगल काल में संस्कृत से फारसी में अनुवादित महाभारत को रजमनामा के नाम से जाना जाता था। Option number C. Mahabharat को फारसी में अनुवाद अब्दुल बदायूनी, नकीब खां और शेख सुल्तान ने किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में पहला स्वतंत्रता संग्राम 10 मई अठारह को डैश में शुरू हुआ था। भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम 10 मई अठारह को मेरठ से शुरू हुआ था, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ई सही हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का आयोजन 1931 में किया गया था, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का आयोजन 1931 में किया गया था, इसकी अध्यक्षता की गई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। Option number B. Sardar Patel ने केवल एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। कराची कांग्रेस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और आर्थिक अधिकार पर प्रस्ताव पारित किया गया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल 1928 ईस्वी में बारदोली किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटने के बाद महात्मा गांधी ने 1916 में किस विश्वविद्यालय में पहली बार सार्वजनिक तौर पर संबोधित किया था? तो दोस्तों वह विश्वविद्यालय हो जाएगा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर ए। दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटने के बाद महात्मा गांधी ने 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में पहली बार सार्वजनिक तौर पर संबोधित किया था। एनी बेसेंट द्वारा स्थापित सेंट्रल स्कूल पंडित मदन मोहन मालवीय के प्रयास से बीएचयू में रूपांतरित हो गया था। 4 फरवरी 1916 को वायसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया था।
अगला प्रश्न देखते हैं, किस मुगल शहजादे ने सोलह में उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दारा शिकोह ने। मुगल शहजादे दारा शिकोह ने सोलह में उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था। उपनिषदों का फारसी अनुवाद शाहजहां के शासनकाल में दारा शिकोह ने सीर अकबर शीर्षक नाम से किया था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट वंश के द्वारा निम्न में से किस मंदिर का निर्माण कराया गया था? तो दोस्तों वह मंदिर हो जाएगा कैलाश मंदिर, ऑप्शन नंबर ए। कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश द्वारा किया गया था। यह मंदिर एलोरा की गुफा में स्थित है, जिसे राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने आठवीं सदी में बनवाया था। यह गुफा संख्या 16 में स्थित है तथा एलोरा की चौंतीस गुफाओं में सबसे बड़ा है। एलोरा गुफाओं का संबंध हिंदू, बौद्ध तथा जैन संस्कृति से है। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा विस्तार किसके शासनकाल में देखा गया? आंसर है option number A, Muhammad bin Tughlaq के शासनकाल को। दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा विस्तार मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में देखा गया था। गयासुद्दीन तुगलक या गाजी मलिक तुगलक वंश का प्रथम शासक था। अगला प्रश्न है, सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन था? सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल था Lord Canning, option number A. सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। कैनिंग ब्रिटिश भारत में प्रथम वायसराय भी था। अठारह के सिपाही विद्रोह का तत्कालीन कारण गाय और सुअर से चर्बी से बने कारतूस के कवर का प्रयोग करना था। अगला प्रश्न है, त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? आंसर है option number C, doctor Rajendra Prasad को। त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को चुना गया। त्रिपुरी संकट का संबंध सुभाष चंद्र बोस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र देने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाए जाने से है। 1938 ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हरिपुरा में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन त्रिपुरी, जो कि मध्य प्रदेश में है, सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किसने तबकात ए नासरी नामक पुस्तक लिखी थी? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तबकात ए नासरी नामक पुस्तक लिखी गई थी मिन्हाज उल सिराज के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। मिन्हाज उल सिराज ने तबकात ए नासरी नामक पुस्तक लिखी थी। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा कब की गई थी? ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा की गई थी अगस्त 1932 को, ऑप्शन नंबर ए। जबकि पूना समझौता हुआ था 24 सितंबर 1932 को।
अगला प्रश्न है, स्वामी विवेकानंद ने वर्ष डैश में शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में वेदांतिक दर्शन की सर्वोच्चता का उल्लेख किया था। तो दोस्तों वह वर्ष हो जाएगा वर्ष अठारह सौ तिरानवे का, option number C. Swami Vivekananda ने वर्ष अठारह सौ तिरानवे में शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में वेदांतिक दर्शन की सर्वोच्चता का उल्लेख किया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन वे नेता थे जिन्होंने खिलाफत के समर्थन में असहयोग आंदोलन शुरू करने की आवश्यकता के बारे में महात्मा गांधी को समझाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो दोस्तों वह नेता थे Shaukat Ali, option number C. Shaukat Ali वे नेता थे जिन्होंने खिलाफत के समर्थन में असहयोग आंदोलन शुरू करने की आवश्यकता के बारे में महात्मा गांधी को समझाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। प्रथम विश्व युद्ध के बाद तुर्की के साथ सेवराई की संधि हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक सदस्यों में से एक थे Ram Prasad Bismil, option number A. Hindustan Republican Association की स्थापना वर्ष 1924 ईस्वी में कानपुर में की गई थी। अगला प्रश्न है, अलीवर्दी खां के पश्चात बंगाल का नवाब कौन बना? अलीवर्दी खां के पश्चात बंगाल का नवाब बना Sirajuddaula, option number C. Sirajuddaula Alivardi Khan के बाद बंगाल का नवाब बना था। अलीवर्दी खां 1740 से लेकर सत्रह सौ छप्पन ईस्वी तक बंगाल का नवाब रहा। सिराजुद्दौला सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में बंगाल का नवाब बना तथा उसी के काल में ब्लैक होल की घटना हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, अशोक राजा के अनुसार राजा बनने के कितने वर्ष बाद अशोक ने कलिंग के साथ युद्ध छेड़ा था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आठ वर्षों के बाद। अशोक राजा के अनुसार राजा बनने के आठ वर्षों के बाद अशोक ने कलिंग के साथ युद्ध छेड़ा था। अशोक ने अपने राजाभिषेक के आठवें वर्ष आठवें वर्ष में दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया और कलिंग की राजधानी तोसली पर अधिकार कर लिया। इस युद्ध का उल्लेख तेरहवें बृहद शिलालेख में है। अगला प्रश्न देखते हैं, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा स्थापित भारतीय राष्ट्रीय सेना में महिला रेजिमेंट का नाम क्या था? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झांसी की रानी रेजिमेंट। सुभाष चंद्र बोस के द्वारा स्थापित भारतीय राष्ट्रीय सेना में महिला रेजिमेंट का नाम झांसी की रानी रेजिमेंट था। आज़ाद हिंद फौज का एक महिला रेजिमेंट झांसी की रानी की स्थापना वर्ष 1943 में की गई थी। आज़ाद हिंद फौज का वर्ष 1943 में सुभाष चंद्र बोस सुपर कमांडर बने थे।
सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना की थी। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार की स्थापना 21 अक्टूबर 1943 ईस्वी को सिंगापुर में की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, महावीर का जन्म किस नाम के क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? महावीर का जन्म जिस नाम के क्षत्रिय गोत्र में हुआ था वह हो जाएगा ज्ञात्रिक, ऑप्शन नंबर बी। महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में ज्ञात्रिक गोत्र के क्षत्रिय परिवार में हुआ था। महावीर जैन धर्म के अंतिम यानी कि चौबीसवें तीर्थंकर थे। केवल जैन धर्म का परम ज्ञान था। अगला प्रश्न है, यूटोपिया का लेखक कौन था? यूटोपिया का लेखक था Thomas More, option number A. अगला प्रश्न देखते हैं, बोस्टन बंदरगाह पर 340 चाय के बक्सों को समुद्र में फेंका गया, इस घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इस घटना को जाना जाता है बोस्टन टी पार्टी के नाम से, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, हवा, पानी और जलवायु की क्रिया द्वारा चट्टानों के टूटने की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है। हवा, पानी और जलवायु की क्रिया के द्वारा चट्टानों के टूटने की प्रक्रिया को कहा जाता है अपक्षयन या अपक्षय, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कौन सी जल संधि प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है? प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है मलक्का तथा मैगलन जल संधि। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली प्रमुख जल संधि में मलक्का जल संधि तथा मैगलन जल संधि शामिल है। पनामा नहर प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। पनामा नहर का निर्माण अगस्त 1914 में पूरा हुआ था। अगला प्रश्न है, किस पत्तन या बंदरगाह शहर को अरब सागर की रानी कहा जाता है? तो दोस्तों अरब सागर की रानी कहा जाता है कोची को, ऑप्शन नंबर बी। कोची पत्तन या बंदरगाह शहर को अरब सागर की रानी कहा जाता है। भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह चेन्नई बंदरगाह है। भारत का ज्वारीय बंदरगाह कांडला बंदरगाह है, जो कि गुजरात में स्थित है। भारत का पूर्वी तट पर अवस्थित पारादीप बंदरगाह ओडिशा राज्य में स्थित है। भारत का एन्नोर बंदरगाह तमिल तमिलनाडु राज्य में स्थित है। देश का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में स्थित न्हावा शेवा बंदरगाह है। यहाँ से सूती वस्त्र का भी निर्यात होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में दलदली या पीठ भूमि मिट्टी मिलती है? दलदली या पीठ भूमि मिलती है केरल में, ओडिशा में तथा पश्चिम बंगाल में। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है? मध्य प्रदेश से होता है, उद्गम हो जाएगा ताप्ती नदी का, ऑप्शन नंबर बी। ताप्ती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है। ताप्ती नदी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई से निकलती है। इस नदी की प्रवाह दिशा पूर्व से पश्चिम की ओर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह या टर्मिनल प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है? जो बंदरगाह या टर्मिनल प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है वह है रियो डी जेनेरो, जो कि ब्राजील में स्थित है। रियो डी जेनेरो बंदरगाह या टर्मिनल प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है। रियो डी जेनेरो में उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन हुआ था। रियो डी जेनेरो दक्षिण अटलांटिक महासागर के तट पर स्थित है, न कि प्रशांत महासागर में। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बीच का क्षेत्र कहलाता है उष्णकटिबंध, ऑप्शन नंबर सी। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच जीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा कहते हैं। उत्तरी गोलार्ध में अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं, दक्षिणी गोलार्ध में अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न इंपॉर्टेंट है, देश में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? देश में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, जबकि भारतीय वन अधिनियम वर्ष 1927 में लागू किया गया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम वर्ष 1986 में लागू किया गया था। जल प्रदूषण निवारक अधिनियम वर्ष 1974 में बनाया गया था। वायु प्रदूषण निवारण अधिनियम वर्ष 1981 में बनाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, सूची एक को सूची दो के साथ मिलान करना है। एक तरफ दिया गया है जयमंडल स्थल और एक तरफ है उसका स्थापना वर्ष। चलिए सुमेलित करते हैं। एक का मिलान हो जाएगा चार से, नीलगिरी की स्थापना 1986 में की गई थी। बी का मिलान हो जाएगा तीन से, नंदा देवी की स्थापना वर्ष 1988 में की गई थी। सी का मिलान हो जाएगा दो से, सुंदरवन का स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। तथा डी का मिलान हो जाएगा एक से, कंचनजंगा का 2000 ईस्वी में स्थापना हुआ था। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी की सतह पर पहाड़ का निर्माण किस प्रकार के बल का परिणाम है? पृथ्वी की सतह पर पहाड़ का निर्माण जिस प्रकार के बल का परिणाम है वह बल हो जाएगा अंतर्जात बल, ऑप्शन नंबर ए। पृथ्वी की सतह पर पहाड़ का निर्माण अंतर्जात बल का परिणाम है। वह बल जो पृथ्वी के आंतरिक भाग से उत्पन्न होता है और भूतल पर विषमताओं का सृजन करता है, अंतर्जात बल कहलाता है। अगला प्रश्न है, लेपोलिथ तथा फेकोलिथ किस वर्ग की चट्टानें हैं?
लेपोलिथ तथा फेकोलिथ चट्टानें हैं आग्नेय चट्टान, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी के घूर्णन का प्रभाव नहीं है? पृथ्वी के घूर्णन का प्रभाव नहीं है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऋतु परिवर्तन। ऋतु परिवर्तन पृथ्वी के घूर्णन का प्रभाव नहीं है। पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने की प्रक्रिया को परिक्रमण कहा जाता है। पृथ्वी के परिक्रमण गुण के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना या घूर्णन या परिभ्रमण कहलाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भविष्य में उत्तरी ध्रुव पर अमेरिका एवं यूरेशिया महाद्वीप के चट्टाने यूरोपिया महाद्वीप के टकराने से निर्मित सुपर कॉन्टिनेंट में कौन सा महाद्वीप शामिल नहीं होगा? जो शामिल नहीं होगा वो हो जाएगा अंटार्कटिका, ऑप्शन नंबर सी। भविष्य में उत्तरी ध्रुव पर अमेरिका एवं यूरेशिया महाद्वीप के टकराने से निर्मित सुपर कॉन्टिनेंट में अंटार्कटिका महाद्वीप शामिल नहीं होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल के ताप स्तरण की तीन सुस्पष्ट विशेषताएं हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक परतों यानी कि भूपृष्ठ से ऊपर की ओर सही विन्यास है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल हो जाएगा और लास्ट में थर्मोस्फीयर। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम कब पारित किया गया था? भारत में राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम पारित किया गया था वर्ष 2010 में और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अगला प्रश्न देखते हैं, कार्बन क्रेडिट की संकल्पना निम्नलिखित में से किससे उद्धत हुई है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। कार्बन क्रेडिट की संकल्पना उद्धत हुई है क्योटो प्रोटोकॉल से, option number B. Carbon credit की संकल्पना क्योटो प्रोटोकॉल से उद्धत हुई है। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसे ग्लोबल वार्मिंग के द्वारा हो रहे जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए 11 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को बनाया गया था। जबकि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जो ओजोन परत को संरक्षित करने के लिए बनाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर ए। जबकि कान्हा, पन्ना, बांधवगढ़, पालपुर आदि राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। केवलादेव, रणथंभौर, सरिस्का, घाना आदि राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में स्थित है। गिर, मैरीन, ब्लैक बक आदि उद्यान गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य का शिशु लिंगानुपात सबसे अधिक है? आंसर है option number C, Arunachal Pradesh का। जनगणना 2011 के अनुसार अरुणाचल प्रदेश का शिशु लिंगानुपात सबसे अधिक है, जो कि 972 है।
जीरो से छह वर्ष के बीच की उम्र में प्रति एक हजार लड़कों पर लड़कियों की संख्या को शिशु लिंगानुपात कहते हैं। 2011 के भारत का शिशु लिंगानुपात 919 था। अगला प्रश्न है, डैश भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है। भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है ओडिशा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, सहारा मरुस्थल में बहने वाली गर्म स्थानीय पवन को कहते हैं। प्रश्न इंपॉर्टेंट है। सहारा मरुस्थल से बहने वाली गर्म स्थानीय पवन को कहते हैं हरमट्टन, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद एक जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है? जो अनुच्छेद जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है वह अनुच्छेद हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ उनासी का ए, ऑप्शन नंबर सी। वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न इंपॉर्टेंट है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत का उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकार के परिवर्तन के लिए रिट जारी कर सकता है? तो दोस्तों वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 32, ऑप्शन नंबर ए। संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत भारत का उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकार के परिवर्तन के लिए रिट जारी कर सकता है। उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के तहत मौलिक अधिकारों के साथ ही अन्य प्रयोजनों के परिवर्तन हेतु रिट जारी कर सकता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार का वर्णन है। अगला प्रश्न है, 1973 में केशवानंद भारती केस में इस सवाल को उठाया गया था कि प्रस्तावना को 1973 में केशवानंद भारती केस में इस सवाल को उठाया गया था कि प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द कब शामिल किए गए थे? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1976 में बयालीसवें संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न है, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल होता है 5 वर्षों का, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ई सही हो जाएगा। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के द्वारा ही पंचायती व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया। तिहत्तरवां संविधान संशोधन पीवी नरसिम्हा राव के प्रधानमंत्री के कार्यकाल में हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अनुसार उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य अथवा कर्तव्यों का निर्वहन कर सकता है?
भारतीय संविधान के अनुच्छेद पैंसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर सकता है, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर ई सही है, उपयुक्त में से कोई नहीं। राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति केवल छह महीने तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है, जब तक कि नया राष्ट्रपति कार्यभार न ग्रहण करे। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत समान नागरिक संहिता का उल्लेख किया गया है? समान नागरिक संहिता का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद चौवालीस में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान के अनुच्छेद डैश में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में सीटों के संरक्षण, सीटों के आरक्षण की अवधारणा को रेखांकित किया गया है। तो दोस्तों वह अनुच्छेद हो जाएगा अनुच्छेद 330। भारत के संविधान के अनुच्छेद 330 में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में सीटों के आरक्षण की अवधारणा को रेखांकित किया गया है। अगला प्रश्न है, राज्य सरकार की बर्खास्तगी और राज्य विधानसभा के निलंबन या विघटन की सिफारिश करने की शक्ति किसके पास होती है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राज्यपाल के पास। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का अनुच्छेद इक्कीस ए डैश का अधिकार प्रदान करता है। प्रश्न इंपॉर्टेंट है और पहले भी पूछा गया है एग्जाम में। भारत का संविधान का अनुच्छेद इक्कीस ए शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है, ऑप्शन नंबर ए। भारत के संविधान का अनुच्छेद इक्कीस ए शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है। अनुच्छेद इक्कीस ए को छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, जो शिक्षा का मौलिक अधिकार प्रदान करता है। शिक्षा का अधिकार एक्ट 2009 ईस्वी में लाया गया। 1 अप्रैल 2010 से शिक्षा का अधिकार लागू किया गया था। भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकारों की चर्चा की गई है। अनुच्छेद 21 में निजता के अधिकार भी शामिल हैं। अनुच्छेद 14 से 18 तक समानता के अधिकार की चर्चा की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतवर्ष में मताधिकार की आयु किस प्रकार से 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई थी? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संवैधानिक संशोधन के द्वारा। भारतवर्ष में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष संविधान संशोधन के द्वारा किया गया। इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा अनुच्छेद 326 में संशोधन किया गया। अगला प्रश्न है, भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए निम्नलिखित में से किसका अनुमोदन अनिवार्य है? भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए जिसका अनुमोदन अनिवार्य है वह है भारत की संसद का, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संशोधन के द्वारा भारत के संविधान में नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य किस वर्ष जोड़े गए थे? बयालीसवें संशोधन के द्वारा भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे उन्नीस सौ छिहत्तर में, ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची को किस संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था? भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था बावनवें संशोधन के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। बावनवां संशोधन जो कि उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। अगला प्रश्न है, प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा डैश के लिए होता है। प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा होता है प्रश्न काल का, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, संवैधानिक कानूनी अधिकारों के लिए आदेश जारी करने की शक्ति किस न्यायालय के पास होती है? संवैधानिक कानूनी अधिकारों के लिए आदेश जारी करने की शक्ति होती है उच्च न्यायालय के पास, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए डैश राज्य को विशेष दर्जा प्रदान करता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए नागालैंड राज्य को विशेष दर्जा प्रदान करता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, संविधान का कौन सा भाग संविधान संशोधन से संबंधित है? संविधान संशोधन से संबंधित है वह भाग है भाग बीस, ऑप्शन नंबर बी, और अनुच्छेद हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के मुख्य मसौदाकार कौन थे? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के मुख्य मसौदाकार थे N Gopal Swami Ayyangar, option number C. अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि एनसीटी का दर्जा प्रदान किया गया था? तो दोस्तों वह संशोधन हो जाएगा उनहत्तरवां संशोधन, ऑप्शन नंबर ए। उनहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पूंजीगत वस्तु नहीं है? पूंजीगत वस्तु नहीं है भोजन तथा वस्त्र, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। भोजन और वस्त्र पूंजीगत वस्तु नहीं है। पूंजीगत वस्तु के अंतर्गत वैसे वस्तु को रखा जाता है जिनका उपयोग अंतिम उत्पादन के लिए उपभोक्ताओं द्वारा इस्तेमाल न होकर निर्माताओं द्वारा भविष्य के उत्पादन के लिए किया जाता है। पूंजीगत वस्तु का क्रेता निर्माता वर्ग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मूल्यवर्धित कर यानी कि वैट लगाया जाता है। मूल्यवर्धित कर वैट लगाया जाता है उत्पादन और अंतिम चरण के बीच सभी चरणों पर। मूल्यवर्धित कर यानी कि वैट उत्पादन और अंतिम चरण के बीच सभी चरणों पर लगाया जाता है। वैट एक अप्रत्यक्ष कर है। वैट भारत में सबसे पहले हरियाणा में और सबसे अंत में उत्तर प्रदेश में लागू किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, सांसदों द्वारा गांव को गोद लेने से संबंधित एक योजना ऐसे जी वाई शुरू की गई। ऐसे जी वाई में ए का अर्थ क्या है? तो दोस्तों ए का अर्थ है आदर्श, ऑप्शन नंबर सी।
सांसदों के द्वारा गांवों को गोद लेने से संबंधित एक योजना ऐसे जी वाई शुरू की गई। ऐसे जी वाई में ए का अर्थ आदर्श है। ऐसे जी वाई का फुल फॉर्म है सांसद आदर्श ग्राम योजना। सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत 11 अक्टूबर 2014 में की गई थी। ऐसे जी वाई योजना जयप्रकाश नारायण के जन्म दिवस पर मनाया गया। अगला प्रश्न देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, रेलवे के आधुनिकीकरण से संबंधित गठित समिति कौन सी है? रेलवे के आधुनिकीकरण से संबंधित गठित समिति है सैम पित्रोदा समिति, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा कर राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाता है? भारत में जो कर राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाता है वह कर हो जाएगा शराब पर आबकारी कर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, अर्थशास्त्र की कौन सी शाखा तेजी से हो रहे आर्थिक विकास के परिणाम स्वरूप प्राकृतिक संसाधन भंडारों के ह्रास और प्रदूषण से संबंधित है? तो दोस्तों वह शाखा हो जाएगी पर्यावरणीय अर्थशास्त्र, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना है। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना है, इसका शुभारंभ 1 अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को किया गया। इस योजना के अंतर्गत केंद्र राज्य की राशि का अनुपात पचहत्तर अनुपात पच्चीस रखा गया। समूह रीति अपनाने पर बल देती है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। यह तीनों के तीनों कथन स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के बारे में सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, यूएन पर्यावरणीय गतिविधियों का समन्वय करने वाला अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन सा है? यूएन पर्यावरणीय गतिविधियों का समन्वयन करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संगठन है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, परिवहन आर्थिक गतिविधि के किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? परिवहन आर्थिक गतिविधि के तृतीय क्षेत्र में आता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, बजट में राजकोषीय घाटा का अर्थ है। बजट में राजकोषीय घाटा का अर्थ है बजटीय घाटा प्लस सरकार की निवल उधारियां। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों को एक अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करिए। आपको इसमें क्रम में सजाना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पहले हो जाएगा मालिक, फिर दूसरे नंबर पर हो जाएगा महाप्रबंधक, फिर तीसरे नंबर पर हो जाएगा प्रबंधक, और फोर्थ नंबर पर हो जाएगा सुपरवाइजर, पांचवा नंबर पर हो जाएगा मजदूर। अगला प्रश्न है, नरोड़ा आणविक शक्ति केंद्र स्थित है। नरोड़ा आणविक शक्ति केंद्र स्थित है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे?
लाला लाजपत राय संस्थापक थे पंजाब नेशनल बैंक का, option number C. Punjab national bank की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत सरकार के योजनागत व्यय के अंतर्गत आता है? भारत सरकार की योजनागत व्यय के अंतर्गत आता है अवस्थापन के विकास पर व्यय, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षित व्यक्तियों का विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर पलायन कहलाता है। शिक्षित व्यक्तियों का विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर पलायन कहलाता है प्रतिभा पलायन, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को, जबकि विश्व मृदा दिवस मनाते हैं 5 दिसंबर को, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाते हैं 24 अक्टूबर को। अगला प्रश्न है, भारतीय राजमार्ग संपर्क के उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम कॉरिडोर डैश में एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं। तो दोस्तों वह स्थान हो जाएगा झांसी, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय राजमार्ग संपर्क के उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम कॉरिडोर झांसी में एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं। अगला प्रश्न है, आईएमएफ और विश्व बैंक का गठन उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था, उनका मुख्यालय किस शहर में स्थित है? आईएमएफ और विश्व बैंक का गठन 1944 में हुआ था और इसका मुख्यालय स्थित है वाशिंगटन डीसी में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ डैश का संवर्धन करता है। विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ संवर्धन करता है बहुपार्श्विक व्यापार का, ऑप्शन नंबर सी। डब्ल्यूटीओ की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। अगला और अंतिम प्रश्न है, उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण है। उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण हो जाएगा सूचना का अभाव, वस्तु की सीमित आपूर्ति तथा उपभोक्ता की अज्ञानता। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। Thank you.